नमस्कार आप देख रहे हैं जोहार जार्खट में हूँ आपके साथ रुचिक राज जार्खट में टीडी ने बड़ी कारवाई की है कॉंग्रस नेता और ग्रामीन विकास मंत्री आलमगीर आलम के OSD संजीब लाल के सहाइक जहांगीर आलम के घर पर कैश काउंटिंग का सलसला जारी है जांगीर आलम के घर से मिले हैं कैश की रकम और बता दे की बढ़कर 40 करोड ये रकम हो गई है जांगीर आलम के घर कैश वेल लाया गया नोट गिनने के लिए लाई गई है पांच मशीन में से एक मशीन खराब भी हो गई जांगीर आलम के घर के अलावा संजीव लाल के एक करीबी मुन्ना सिंग के आवास पर भी चापे मारी हुई है पिपी कमपाउन में चल रही चापे मारी में अब तब 3 करोड कैश मिले हैं और मुन्ना सिंग के आवास पर अभी भी नोटों की गिनती की जा रही है और ये तस्वीर ये एक्स्क्रीसिव तस्वीर आप देखनें अपनी टीवी स्क्रीन पर और इस वक्त की आपको बड़ी खबर बता रहे हैं कि ये कैश काई खेला जो चल रहा है जारखंड में उसे लेकर के अब इडी लगतार छापे मारी कर रही है आज सुबह से ही राची के छे टिकवानों पर जो दबिश है वो दी जारी है फिलहाल इस वक्त हम आपको बता दे कि हम इस वक्त मौझूद हैं जहांगीर आलम जो की संजीव लाल के ओषडी के जो सर्वेंट है और जो उनके सहायक कहा जा सकता है वो हैं वहीं अभी भी नोट जो मशीने हैं यहाँ पर पहुंची है जिन से नोटों की गिंती का काम जो है वो किया जा रहा है एक मशीन जो है वो नोट गिंते गिंते खराब भी हो गई है और फिर से एक बार दो मशीने यहाँ पर लाई गई है वहीं दूसरी तरब बात की जाये तो बारा बक्से जो है वो भी यहां पर पहुँचे हैं, हर चीज की जो जाच है वो कर रहे हैं, हर जो दस्तवेज यहां से मिले हों, या फिर कैश की जो काउंटिंग है, वो हर तरब से यहां से की जा रही है, ताकि कोई भी एविडेंस न छूटे, वहीं दूसरी तरब जहांगीर से भी लगतार प प्रकाश न्यूजटिंग राच्ची मिल रहे हैं, नोटों के पहाड, लोगों आएगा चोरी हुकिया माल पकड़ रहा है मोधी वहां, अब मुझे बताइए, मैं चोरी बन कर दूँ, इनकी कमाई बन कर दूँ, इनकी लूट बन कर दूँ, तो मोधी को गाली देंगे के नहीं देंगे, देंगे के नहीं देंग चेगने बचानी चाहिए आपके हक का पैसा बचाना चेगने बचाना चाहिए और इसलिए मोदी ने जंदन खातों आधार और मोबाइल की ऐसी त्री शक्ति बनाई कि गरीबों का पैसा लूटना बंद हो गया अब गर बनाने का पैसा चीधा आपके खाते में कैस का पैसा चीधा आपके खाते में मंडरे का पैसा चीधा आपके खाते में किसान सम्मानी जे का पैसा चीधा आपके खाते में यानि सब को लाब चीधा लाब कोई बेदबाव नहीं और ये मोदी की गरंटी है एडी की कारवाई पर आलमगीर आलम ने सफाई देते हुए एक कहा है कि एडी की छापे मारी की जानकारी नहीं है तो यह बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जहां एडी की कारवाई पर आलमगीर आलम ने सफाई देते हुए बड़ा बयान दिया कहा है कि ED की छापे मारी की जानकारी नहीं है संजीब लाल एक सरकरी मुलाजी में है वो हमारा PS है और हम लोग भी जब भी PSOS सेलेक्शन करते हैं तो अनुआव का धर पर करते हैं इसके पहले भी दो-दो मंतरी का पिएज रहे चुके थे अब हम लाएं सरकारी व्लाजी में तीवी में आप लोग जो देख रहे हैं हम भी वही देख रहे हैं अभी जो चर्चाव चल रही है वह इडी में तो वह तो जब और इसी ख़बर पर जाधा जानकारी के लिए हमारे साथ न्यूज एटिन के समवादता ओम प्रकाश फोल लाइन पर जुड़ चुके हैं ओम लमाफ की जिगा लाइफ जुड़े हुए हैं और उनों उनसे हम आगे जानकारी लेते हैं कि क्या कुछ इस पूरी खबर पर फि बलकुल इस वक्त हम खड़े हैं वहाँ पर जो कहा जा सकता है कि एक धनकुबेर का घर है और इसी जो अपार्टमेंट में जो सर सयद अपार्टमेंट है जो रिसिडेंसी है इसी के दूसरे माले पर जहागीर आलम का आवास है जो यहाँ पर रहते हैं और उनी के घर से जो जा रहा है इडी के अधिकारी और जो बैंक के अधिकारी हैं वो लगातार उसे गिन रहे हैं चाशा को जो है वो घिना जा रहा है कि आखिर यह पैसा कितना है बता है रोड रुपए से उपर की रकम जो है यहां से बारामद हो। बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारी क्लियों प्रकाश और सीधी ले चलते आपको जियारपूल जहां पर अमिश्रा जन्सभा को संबोधित कर रहे हैं। पार कराना है या नहीं कराना है बिहार की सबी सिटे एंडिये को जिदाना है या नहीं जिदाना है तो ऐसी आवाद नहीं चलेगी। मेरे साथ दोनों हाथ उठाइए माताय देने भी हाथ उठाइजरा। विजाय के संकल्प की मुठी पिचे और प्रचन दावाद से बोलिए जै श्रीरा, जै जै श्रीरा, बारत मतापी, मर्च पर उपस्तिक, स्रीमान विजय चोद्री जी मंत्री बिहार सरकार जनक चमार जी मंत्री बिहार सरकार असोप चोद्री जी मंत्री बिहार सिकार भाजपा की वरिष्ट नेत्री रेव देवी जी श्री रामनाथ ठाकूर जी, श्री अनिल सर्मा जी, तरून कुमार जी, राजे सिंग जी, लकेंद्र पास्वान जी, संजे सिंग जी, विरेंद्र पास्वान जी, जगननाथ ठाकूर जी और आज के कारेक्रम में जिनको जिदाने के लिए मैं यहाँ पर आया हूँ वो मेरे साथी मीत्रा आपके सांसत नित्यानन दिराएगी जिनको जिदाने के लिए और आज इतनी बड़ी संख्या में उपस्तित माताओ बेनो भाईो और मेरे जिगर के टुकणे जैसे युवा मित्रा आपके लिए भाईो वेनो सबसे पहले मैं विद्यापति दाम खुद्नेश्वरस्थान इसकी पवित्र भूमी को प्रणाम करकर मेरी बात की शुरुवात करता हूँ निर्णजन स्वामी को भी प्रणाम करकर मेरी बात की शुरुवात करता हूँ स्वर्गिया पंडित सत्यनारें तिवारी जी भारतिया स्वतंत्रता संग्राम के महान से नानी आज उनको भी प्रणाम करकर मेरी बात की शुरुवात करना चाहता हूँ सबसे पहले मैं बिहार गवरव जन्नायक करपुरी ठाकुर को भी जो इसी भुमी से आगे बढ़े उनको प्रणाम करता हूँ और मन पूरुवत उनको नमन करता हूँ भाई और मेने अभी अभी बिहार के वंचितो दलीतो पिछडों के रदय के नेता रदय से माने हुए नेता करपुरी ठाकुर जी को नरेंदर मोदी जी ने भारत रत्न देकर जन्नायक बारत रत्न करपुरी ठाकुर बनाने का काम किया करपुरी ठाकुर जी ने जिवन की अंटिम सास्तक हर बल गरीब पिछडों का काम किया और कर्पुरी ठाकुर जी ने महितिली भासा को सन्मान देने की मांग की थी और अटल जी ने महितिली भासा को आठ वी अनुसुची में स्थान देने का काम भी अटल बिहारी बात पही हुए मैं जब यहां आया हूं तब मैं आप सभी को कहना चाहता हूं भाई ओवे नो पिछड़ा समाथ की सबसे बड़ी विरोधी अगर कोई पार्टी है तो एक कॉंग्रेस पार्टी और आज सब्टा के स्वार्थ के कारण लालु जी एक पिछड़ा विरोधी कॉंग्रेस पार्ट सबसे पहले है देश में पिछड़ा समाज को आरख्शन देने के लिए सबसे पहली रिपोट आई काका साहिब कालेल कर कमिशन की रिपोट जिसको कभी माना नहीं गया समाब कर कॉंग्रेस पार्टी भातिस हासनी फिर मंडल कमिशन मंडल कमिशन को भी ठंडे बस्ते में डाला पर जब मंडल कमिशन को स्विकूती दी गई इसका सबसे कड़ा विरोग ये राहूल बाबा जो है ना कॉंग्रेस के नेता उनके पिता जी राजी गांधी ने किया भाइव और बेनों OBC को इतने सालों से पिछड़ा आती पिछड़ा को समविधान कानेता नई दी थी नरेंद्र मोधी जी ने पिछड़ा आती पिछड़ा समाज के लिए आयोग बनाया और संभिदानिक मानिता देने का काम नरेंद्र मोधी जी ने किया मोधी जी दे नीट मेडिकल और एंग से डाखलों के अंदर पिछड़ा समाज अति पिछड़ा समाज को 27 प्रतिसत रिजर्वेशन देने का काम नरेंद्र मोधी ने किया और भाईयों बेनों मैं जब आज यहां आया हूं तब बताना चाहता हूं पिछड़ा समाज के आरक्षन पर डाका डालने का काम कॉंग्रेस पार्टी ने किया। अरक्षन दिया अब मुझे बताओ उज्यारपूर वालों एक पाच प्रतिसत आरक्षन किसका कटा मैं बताता हूं एक प्रतिसत आरक्षन मेरे पिछड़ा समाज के भाईयों बेनों का काट कर मुसल्मानों को देने का काम एक कॉंग्रेस पार्टी ने कि आंद्रप्रदेश के तो और उनकी सरकार आई चार प्रतिसत आरक्षन माइनोरिटी को मुसलिमों को दे दिया गया किसका काठा धिछड़ा समाज को कि कि लालु जी बिहार में पिछड़ा समाज के आका बन कर घुंते हो जरा बिहार के पिछड़ा समाज को यह जो लुट मारी हो रही है पिछडों के आरक्षन पर इसका हिसाब किताब देना मगर आप चिंता मत करिएगा मैं कहें कर जाता हूं करना टक और आंध्रों में जैसे ही बात बासरकार बनती है यह मुस्लिम आरक्षन को समाप्थ करने का काम पार्थिय जन्ता पाशन करें भाई हो बेनो माइनोरिटी को आरक्षन दर्म के अधार पड़ा आरक्षन इस सम्विधान सम्मत नहीं है हमें नहीं होने देंगे और स्टी स्टी ओबीजी का काट करतों कभी नहीं होने देंगे बायो बेनोरिटी के मंत्री मंत्र में 27 मंत्री कितने मंत्री जोर्च बोलो भाई कितने 27 मंत्री पिछड़ा समाज के है कॉंग्रेस कभी डबल डिजिट में भी नहीं आती थी परमतिर राहूल भाबा को किसी ने पकड़ा दिया बायो बेनो आज मैं आपको पुछना चाहता ह। बिहार की जन्ता को पुछना चाहता ह। भृष्टा चाहर रोकना चाहिए या नहीं रोकना चाहिए जोर से बोलो रोकना चाहिए या नहीं रोकना चाहिए कल जार्खंड के मंत्री के यहां से 30 करोड रुपिया मिला जार्खंड मुक्ती मोर्चा का मंत्री इंडी एलाइंस का साथी इसके दो महिने पहले जार्खंड में कॉंग्रेश के सांसद के यहां से 3.500 करोड रुपिया मिला इसके कुछ समय पहले मंत्री के यहां से 51 करोड रुपिया मिला अरे लालू जी आप तो चारा खाकर जेल में गए थे मगरे सारे के सारे आपके साथी भी प्रिष्टाचार करने वागा तो ग्रह मंत्रियों में शाह को सुन रहे था लेकिन इसके साथ रुकेंगे एक छोट सब्रेक लिए जल्द हासर होते हैं